बहुत समय पहले एक गाउ में देव रत नाम का एक ब्रामन रहता था वह अपनी पत्मी देव वदू के साथ रहता था शादी के कुछ वर्षों तक उनकी एक समस्य थी कि उनको कोई संतान नहीं थी दोनों संतान प्राप्ती के लिए ईश्वर से रोज प्रात्ना करते थे कुछ सालों वाद, उन्हें एक बच्चा हुआ बच्चे की आगमन से वो दोनों बहुत खुश हुए उन्होंने बच्चे को ईश्वर का आशिरवाद माना देव बदू अपने बच्चे का ध्यान रखती थी और उससे खूब प्यार करती थी एक दिन जब वह घर से बाहर गई तो उसे एक नेवले का बच्चा मिला उस नेवले के बच्चे को यूँ ही अखेला देख देव बदू को उस पर दया आ गई और वह उसे अपने घर ले आई वह अपने बच्चे को और नेवले के बच्चे को अच्छे से पाला करती और दोनों का ध्यान भी रखती थी समय के साथ साथ उसका बेटा थोड़ा बड़ा हो चुका था और वह नेवला भी बड़ा हो गया था वह नेवला और उसका बच्चा आपस में खीला करते थे एक दिन ब्रामन की पत्मी अपने बेटे को पाल्ले में रखकर बाहर चली गई जब वह बाहर थी तब एक साफ उनके घर में खुशाया वह साफ पाल्ले में रखे हुए बच्चे की तरफ बढ़ने लगा तब ही नेवले में उस पर खना कर दो दोनों के बीच लंबे समय तर तलगाई हुए और फिर अंत में नेवले में उस पर खना मार दिया इस तरीके से नेवले ने बच्चे की जान बचाई कुछ समय बाद देव वदू जब अपने घर वापस आई तब उसने देखा कि नेवले के मूँ में खून लगा था नेवली के मूँ में खून देखकर विद डर गई और उसके दिमाग में खयाल आया कि नेवली ने उसके बच्चे को मार दिया है। इसी खयाल के चलते ते वदू ने नेवली को दंडे से पीट पीट कर मार दिया। नेवली को मारने के बाद वो अंदर गई। तो उसने देखा कि पाल्ले में उसका बेटा सही सलामत सो रहा था और पास में एक मुर्दा साप पड़ा हुआ था यह देख ब्रामण की पत्मी को समझ में आ गया कि नेवली ने उनके बेटे की चान बचाई थी और चान बचाने के लिए उसे सजा के तौर पे मौत नहीं ऐसे में देव बदू जमीन पर बैट कर रोने लगी तबी उसका पती ब्रामण वापस आया और उसने अपनी पत्मी से प्रचा कि क्या हुआ था अपने पती के सवाल पूछने पर देव बदू ने उसे सारी बात सुनाई देव बदू ने यह भी बताया कि उसे अपश्थावा हो रहा है ऐसे में उसके पती ने देव बदू से कहा तुमने बच्चे को अकिला छोड़ा था इस बात की सजा तुम ही मिल रही है